नमस्कार दोस्तों, Bharat Ek Soch देख रहे हैं आप। दोस्तों, उत्तर प्रदेश की राजनीति से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। वो ये है कि उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव होने जा रहे हैं उसमें मायावती अपने प्रत्याशी उतारने जा रही हैं। वो मायावती जो कि उपचुनाव से हमेशा दूरी बनाए रखती थी, लेकिन इस बार उपचुनाव में पूरे दमखम के साथ अपने प्रत्याशी उतारने जा रही हैं मायावती और उसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। उपचुनाव में कौन होगा उम्मीदवार, इसके लिए भी मायावती ने मंथन करना शुरू कर दिया है। मजबूत प्रत्याशी मायावती की तरफ से ढूंढे जा रहे हैं। मायावती के उपचुनाव लड़ने के पीछे वजह क्या है, क्या उपचुनाव लड़ना मायावती के लिए मजबूरी साबित हो रहा है, इन सब बातों का हम आपको जवाब देंगे। और सबसे बड़ा सवाल वो कि वो कौन सा चेहरा है जो मायावती के वोट बैंक को कैप्चर करना चाहता है, जिसकी वजह से मायावती मजबूर हो गई हैं कि उपचुनाव में उनको अपने प्रत्याशी उतारने हैं, यानी कि उनको लड़ाई लड़नी है। ये सब हम अपने वीडियो में बताने जा रहे हैं दोस्तों। लोकसभा चुनाव के बाद उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है दोस्तों, और 2024 में सब कुछ गंवा चुकी बहुजन समाज पार्टी ने अब दोबारा से पार्टी के खिसक चुके जनाधार को, सियासी जनाधार को अब फिर से वापस लाने की तैयारी शुरू कर दी है और उसके लिए अब उपचुनाव में मैदान में उतरने की स्ट्रेटेजी बनाई जा रही है। उपचुनाव के जरिए मायावती अपना खोया खोया हुआ जनाधार वापस लाने की कोशिश कर रही हैं। अभी तक bsp उपचुनाव से दूरी बनाए रखती थी, लेकिन लगातार हार के बाद अब बसपा ने सियासी आ, किस्मत आजमाने का फैसला कर लिया है दोस्तों। लोकसभा चुनाव में bsp अकेले चुनाव मैदान में उतरी थी और एक सीट भी हासिल नहीं कर पाई दोस्तों, वो हम सबके सामने है। और उत्तर प्रदेश में bsp ने अपनी 10 सीटें भी गंवा दी, जो कि 10 सीटें 2019 के लोकसभा चुनाव में samajwadi party के गठबंधन के साथ मायावती जीत कर आई थी। यहां तक कि जो वोट प्रतिशत है, वोट शेयर है, वो भी 10 प्रतिशत के नीचे आ गया है bsp का, मायावती का। 2024 की हार ने bsp को अंदर तक हिला कर रख दिया है दोस्तों, यानी कि बहुत बड़ा झटका लगा है 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद bsp को, मायावती को। इसके चलते ही बसपा ने अपनी रणनीति में बदलाव कर दिया है दोस्तों, और सूबे की सियासत में कमबैक करने के लिए उपचुनाव में उतरने का प्लान बना लिया है। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि मायावती जो कि उपचुनाव से दूरी बनाए रखती थी, कभी उपचुनाव लड़ती नहीं थी। हालांकि आजमगढ़ में हमने देखा था गुड्डू जमाली को उन्होंने उपचुनाव में उतार दिया था, लेकिन अगर देखा जाए तो अमूमन वो अपने आ, अपने आप को उपचुनाव से, अपनी पार्टी को उपचुनाव से अलग ही रखती थी। लेकिन इस बार 10 जो सीटें हैं उन पर उपचुनाव हो रहा है, उस पर वो अपना प्रत्याशी क्यों उतार रही हैं? और बड़ा सवाल यह है कि मायावती के लिए चंद्रशेखर आजाद सबसे बड़ी मुश्किल बनने जा रहे हैं। जी हाँ, जिस चेहरे की हम लोग बात कर रहे थे कि वो चेहरा कौन सा है जिसकी वजह से मायावती असहज महसूस कर रही हैं, अपने वोट बैंक के खिसकने पर, खिसकने की यहां पर बात कही जा रही है कि उनका वोट बैंक खिसक सकता है। आ, मायावती का जो कोर वोटर है, दलित वोटर है, वो चंद्रशेखर के पाले में खड़ा हो सकता है। ये अपने आप में बड़ा सवाल है और वही वजह है कि 10 सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं और मायावती उस पर अपने उम्मीदवार उतार रही हैं। जी हाँ, एनडीए और इंडिया गठबंधन के बीच में सीधा मुकाबला देखने को मिलता है दोस्तों। अगर यहां पर samajwadi party और congress पार्टी एक साथ मिलकर उपचुनाव लड़ती है तो यहां पर सीधा मुकाबला एनडीए यानी भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी दल और samajwadi party और congress पार्टी के बीच में सीधा मुकाबला देखने को मिलता। लेकिन मायावती ने भी चुनाव लड़ने का इरादा करके मुकाबले को त्रिकोणीय बना दिया है। जी हां, लोकसभा चुनाव अलग है और विधानसभा चुनाव अलग है। मायावती का अपना वोट बैंक है, लेकिन विधानसभा चुनाव में कितना असर डाल पाएंगी, उपचुनाव में कितना असर डाल पाएंगी देखना होगा। लेकिन त्रिकोणीय बनाने की एक स्ट्रेटेजी जरूर बनाई है मायावती ने। नगीना से जीत के बाद चंद्रशेखर आजाद ने भी कहा है कि उनकी आजाद पार्टी, आजाद समाज पार्टी आने वाले उपचुनाव में मजबूती से चुनाव लड़ेगी। तो ये बात भी एक निकलकर सामने आ रही है कि अब चंद्रशेखर भी कह रहे हैं कि 10 की दसों सीटों पर हम चुनाव लड़ सकते हैं, या फिर कुछ पश्चिमी उत्तर प्रदेश की सीटें अगर होती है तो उस पर चुनाव लड़ते हैं। लेकिन देखना होगा कि वो कहां-कहां चुनाव लड़ते हैं। अलीगढ़ में भी मौजूद थे तो ये भी कयास लगाया जाना लगा कि खैर सीट जो है वहां से अपने प्रत्याशी उतारेंगे चंद्रशेखर। इसके अलावा करहल से भी बात कही जा रही थी कि करहल से भी उतारेंगे। फिलहाल अब यहां पर samajwadi party है, congress पार्टी है और मायावती है, भारतीय जनता पार्टी है और अब चंद्रशेखर आजाद भी यहां पर चुनाव लड़ते हुए दिखाई देंगे। ऐसे में मायावती की मुश्किल यह है कि अगर bsp इन उपचुनाव में अपने उम्मीदवारों को नहीं उतारती है तो दलित वोटों में चंद्रशेखर आजाद सेंध लगा सकते हैं। तो मायावती के सामने अपने वोट बैंक को बचाए रखने की बड़ी चुनौती है दोस्तों, और इसी वजह से कहा यह जा रहा है कि वो यहां पर प्रत्याशी उतारेंगी। लोकसभा चुनाव के बाद कहा जा रहा है कि मायावती अगर उपचुनाव नहीं लड़ती हैं तो दलित वोटर बसपा के विकल्प में चंद्रशेखर की ओर रुख कर सकते हैं। जी हां, जो दलित वोट बैंक है वो किधर जाएगा, बड़ा सवाल ये है। और अगर चंद्रशेखर यहां पर पूरी मजबूती के साथ चुनाव लड़ते हैं तो यहां पर वो वोट बैंक भी पूरा तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन काफी हद तक शिफ्ट हो सकता है चंद्रशेखर की तरफ, क्योंकि उत्तर प्रदेश की राजनीति में अब चर्चाएं होने लगी हैं कि, कि मायावती का विकल्प क्या चंद्रशेखर के रूप में अब सामने आने लगा है। लोग अब चर्चाएं करने लगे हैं। हालांकि नगीना जो सीट थी जहां से चंद्रशेखर आजाद जीत कर आए हैं, वहां पर दलित समुदाय से ज्यादा मुस्लिम समुदाय की भूमिका रही है। जी हां, कहा यह जा रहा था कि दलित वोट बैंक पूरा पूरा शिफ्ट हो सकता है मायावती का नगीना में, लेकिन वहां पर मुस्लिम वोट बैंक एकजुट होता दिखाई दिया और चंद्रशेखर के खाते में जाता दिखाई दिया और दलित वोट बैंक पीछे रहा। नगीना में मुसलमानों का तकरीबन 80% वोट चंद्रशेखर के खाते में गया है दोस्तों, और दलितों की अगर हम बात करते हैं तो 25% से भी कम यहां पर वोट शिफ्ट हुआ है। तो ये पूरा समीकरण निकलकर सामने आया है। लेकिन चंद्रशेखर जो हैं वो यहां पर एक मैसेज देने की कोशिश जरूर कर रहे हैं, परसेप्शन बनाने की कोशिश जरूर कर रहे हैं कि मुस्लिम वोटों के आधार पर उनकी सियासत खड़ी है, लेकिन दलित समुदाय को वो लगातार क्रेडिट दे रहे हैं, श्रेय दे रहे हैं और bsp का विकल्प बनना चाह रहे हैं। और शायद इसीलिए बार बार जैसा कि हम कह रहे हैं, मायावती 10 सीटों पर चुनाव लड़ने का मन बना चुकी हैं। उपचुनाव जो होगा उसमें पूरा दमखम लगाने के लिए तैयार हैं। मायावती अब बाहर की समीक्षा कर रही हैं। bsp प्रमुख मायावती ने 20 तारीख को, 20 जून को के बाद से किसी भी दिन बैठक बुलाने का यहां पर मन बनाया है कि किसी भी दिन बैठक बुलाई जा सकती है। समीक्षा बैठक में bsp के सभी पदाधिकारी उसमें बुलाए जाएंगे। मायावती प्रदेश और देश भर के पदाधिकारियों के साथ बैठक करने जा रही हैं। मायावती मौजूदा परिस्थिति में बसपा को नए सिरे से खड़ा करने की कोशिश कर रही हैं। और अंदर की खबर यह है दोस्तों कि समीक्षा बैठक में यूपी के 10 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर भी अपना प्लान सामने रखा जाएगा। मायावती अपना प्लान रखेंगी, बताएंगी लोगों को कि इसको लेकर हमारी सोच क्या है। अगर bsp उपचुनाव नहीं लड़ेगी तो पार्टी का बचा कुचा आधार भी खिसक सकता है। ये बड़ी बात निकलकर सामने आ रही है। इसके लिए सिर्फ उपचुनाव में उम्मीदवार ही नहीं उतारने, बल्कि सभी अभी से उन सीटों पर तैयारी शुरू करने के भी संकेत दे दिए गए हैं। अब एक सवाल और उठता है दोस्तों कि आकाश आनंद कहाँ है, आकाश आनंद का क्या होगा? उस पर अभी उनके नाम पर अभी असमंजस बना हुआ है, कंफ्यूजन बना हुआ है। मायावती आकाश आनंद को लेकर क्या फैसला लेती हैं, क्योंकि एक बड़ा बड़ा तबका है आकाश आनंद को साइड करने के बाद बड़ा तबका जो है वो bsp से नाराज दिखाई दे रहा है, मायावती से नाराज दिखाई दे रहा है। अगर आकाश आनंद की एंट्री हो जाती है इस उपचुनाव में तो यहां पर फर्क पड़ता हुआ जरूर दिखाई देगा दोस्तों। बहुत शुक्रिया।